serial Anupamaa में आने वाला है हाई पॉइंट ड्रामा, जहां Vanraj ने अनुज को पंजा लड़ाने के लिए दी चुनौती। जी हां, सीरियल Anupamaa में एक तरफ जहां शाह परिवार में गणपति उत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है और हर तरफ है खुशी का माहौल, लेकिन इस माहौल के बावजूद Vanraj शाह Anupamaa को नीचा दिखाने का मौका नहीं छोड़ रहे हैं। गणपति स्थापना के बाद जब Anupamaa आरती करने जा रही थी, तब बा ने उसे रोका और Kavya को आरती करने के लिए कहा। इसके बाद Kavya Anupamaa को प्रसाद दे रही थी, तब Vanraj ने उसे रोका और उसे सिर्फ एक टुकड़ा दिया और कहा कि उसे अपने दोस्त अनुज के घर प्रसाद देना चाहिए। जिसके बाद Anupamaa देती है जवाब और कहती है कि उसने कभी भी इस स्तर तक गिरने की उम्मीद नहीं की थी। वहीं सीरियल की कहानी में आता है ट्विस्ट, जब शाह परिवार अनुज के घर गणपति उत्सव के लिए निकल जाते हैं, जबकि Vanraj और पारितोष घर पर ही रुक जाते हैं। अनुज और गोपी काका शाह परिवार का स्वागत करते हैं, उन्हें पूजा में शामिल होने के लिए कहते हैं। वहीं अनुज Vanraj को फोन करता है और उसे घर पर बुलाता है पूजा में शामिल होने के लिए। सीरियल का अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि कैसे Anupamaa जब सबको बताती है कि अनुज कॉलेज में आर्म्स रेसलिंग में था बहुत ही अच्छा, जिसे सुनकर Vanraj को होती है जलन और वो अनुज को अपने साथ पंजा लड़ाने की चुनौती देता है। एक तरफ जहां Vanraj कहता है कि मुझे हारने की आदत नहीं, तो वहीं अनुज भी कहता है कि जीतना उसकी पुरानी आदत है। अब देखना दिलचस्प होगा कि इस पंजे की लड़ाई में किसकी होती है जीत और इस पंजे वाले चैलेंज के बाद सीरियल की कहानी में आता है कौन सा नया ट्विस्ट, ये देखना दिलचस्प होगा।